Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम class12 physics के अंतर्गत इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि है प्रिज्म के अपवर्तनांक के लिए व्यंजक, तो इसे हम कवर करेंगे। चलिए इसका देखते हैं फिगर। सबसे पहले फिगर को हम लोग बना के प्रैक्टिस करते हैं। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, हमें एक प्रिज्म बना लेना है। ये हमने प्रिज्म बना लिया है। अब इस प्रिज्म में इस प्रकार से प्रकाश की किरण आपतित होगी, तो इस प्रिज्म का नाम दे देते हैं ए बी सी। क्या नाम दे देते हैं? ए बी सी। इसमें इस प्रकार से आपतित प्रकाश की हमने किरण बना रखी है। ए बी हमारा जो है अपवर्तक पृष्ठ है, यानी यहाँ पर प्रकाश का अपवर्तन देखने को मिलेगा। और ए सी जो हमारा है ये भी हमारा अपवर्तक पृष्ठ है, यहाँ से भी हमें प्रकाश का अपवर्तन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर इस प्रकार से हमने आपतित किरण बना ली है। अब यहाँ पर होगा क्या, यहाँ पर प्रिज्म के अंदर इस प्रकार से ये प्रकाश जाएगा और जाने के बाद जो ए सी अपवर्तक पृष्ठ है यहाँ से ये निर्गत प्रकाश की किरण इस प्रकार से बाहर निकल जाएगी। तो इस प्रकार से प्रकाश का हम मार्ग प्रदर्शित कर देते हैं। अब यहाँ पर हम इसका करते क्या है, जो हमारा ए बी है, जो हमारा क्या है ए बी, इसका अभिलंब खींच लेते हैं। इसी प्रकार से जो हमारा ए सी है, ए सी रेखा, इसका भी हम यहाँ पर अभिलंब खींच देते हैं। तो ए बी रेखा और ए सी रेखा, इन दोनों का अभिलंब खींचने पर हम देखते हैं कि ये दोनों जो है ना इस बिंदु पर आकर मिलते हैं, तो इस बिंदु का नाम दे देते हैं। तो इसका नाम दे देते हैं ई। क्या नाम देते हैं? ई। और यहाँ पर जो कटान बिंदु है इसको बोलेंगे एस, और यहाँ पर जो कटान बिंदु है इसको बोलेंगे टी। अब यहाँ पर करते क्या है, जो हमारी आपतित प्रकाश की किरण है, ये क्या है, ये हमारा है आपतित प्रकाश की किरण। तो ये आपतित किरण है। तो जब आपतित जो किरण है इसको आगे बढ़ाया जाएगा, यानी कि प्रकाश की किरण जो है वो इधर से जाकर गई है, तो इसी के सिद्धांत बिंदु पर आगे बढ़ाया जाए। और उसी प्रकार से जो यहाँ पर ये हमारी निर्गत किरण है, कौन सी किरण है, निर्गत किरण, निर्गत किरण को भी आगे बढ़ाया जाए। तो बढ़ाने पर ये दोनों जहाँ पर एक दूसरे को कट करेंगे, इस बिंदु को मान लेते हैं ओ। क्या मान लेते हैं? ओ मान लेते हैं। तो यहाँ पर जो बनने वाला बाह्य कोण होगा ये हमारा डेल होगा, और इसी को बोलते हैं विचलन कोण। इस डेल को क्या बोलते हैं? विचलन कोण बोलते हैं। तो ये हमारा विचलन कोण हो जाएगा। और यहाँ पर बिंदु जो ए है ना, हमारा कोण ए, यहाँ पर, यहाँ पर जो कोण बन रहा है वो ए है, और ए को बोलते हैं प्रिज्म कोण। ए को क्या बोलते हैं? प्रिज्म कोण बोलते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ तक आपको फिगर क्लियर हो रहा होगा। अब ये हमारा अभिलंब है और ये आपतित प्रकाश की किरण है। तो अभिलंब और आपतित प्रकाश के बीच बनने वाले कोण को आपतन कोण बोलते हैं, और ये हमारा I one है। ये क्या है? I one है। इसी प्रकार से अभिलंब और निर्गत किरण के बीच जो कोण बनेगा इसे हम बोलते हैं आई टू। क्या बोलेंगे? आई टू। अब यहाँ पर ये हमारा अभिलंब है और ये प्रकाश की किरण हमारी अपवर्तित होकर इधर से गई है, तो यहाँ पर बनने वाला जो कोण होगा इसे बोलेंगे आर वन, और इसी प्रकार से सेकंड साइड से जो बनने वाला कोण होगा इसे बोलेंगे are to. अब यहाँ पर हम पॉइंट एस पर देखते हैं, तो पॉइंट जो हमारा एस है इधर, ये जो हमारा अभिलंब है और आपतित प्रकाश है, इसके बीच बनने वाला जो कोण I one है ना, वो बराबर होगा इधर अभिलंब और यहाँ पर जो अपवर्तित प्रकाश की किरण है, यहाँ पर अभिलंब देखना है और ये प्रकाश की किरण अपवर्तित होकर यहाँ से गई है, अगर इसी को सीधांत बिंदु से मिलाते तो यहाँ से जाती, तो इस प्रकार से क्रॉस मल्टीप्लाई होता, और जब क्रॉस मल्टीप्लाई होता है तो ये शीर्ष विमुख कोण होते हैं। कौन से कोण? शीर्ष विमुख कोण एक दूसरे के बराबर होते हैं। तो यहाँ पर जो पॉइंट एस है ना, इस पे शीर्ष विमुख कोण बन रहा है, तो ये कोण आई है, तो इसी प्रकार से ये पूरा कोण क्या हो जाएगा, I one हो जाएगा। जैसे इधर I one है वैसे ही इधर I one हो जाएगा। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि यदि ये पूरा I one है, इसमें से नीचे वाला आर वन निकल गया, तो ये ऊपर वाला कोण कितना बचा, ये कोण कितना बचा, तो ये कोण निकलेगा टोटल कोण में से आर वन को घटाकर, यानी कि टोटल कोण हमारा I one है, उसमें से इतना आर वन हटा देंगे तो ये कोण मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये वाला कोण हमारा हो जाएगा I one minus R one. इसी प्रकार से इधर ऊपर का कोण हो जाएगा आई टू माइनस का are to. तो यहाँ पर शीर्षाभिमुख कोण के कारण होता है। तो चलिए फिगर में समझते हैं और वही यहाँ पर हम लिखते हैं। तो सबसे पहले फिगर में लिखेंगे कि माना ए बी सी एक प्रिज्म है। तो इस प्रकार से यहाँ पर लिखते हैं कि माना ए बी सी जो हमारा है वो एक प्रिज्म है, जिसमें ए बी क्या चीज़, ए बी और सेकंड जो हमारा ए सी है, ये दोनों अपवर्तक पृष्ठ हैं। और माना कि जो प्रिज्म है इसका प्रिज्म कोण क्या है, ए है, और यहाँ पर जो अल्पतम विचलन कोण है वो डेल है। तो अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि यहाँ पर पॉइंट मान लेते हैं, इस पॉइंट को हम कहेंगे एस, और यहाँ पर इस पॉइंट को हम मान लेते हैं टी, और यहाँ पर जो कटान बिंदु जो है इसे बोलेंगे ई, और ऊपर यहाँ पर जो कटान बिंदु है इसे ओ मान लेते हैं। तो अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि ये कोण हमारा I one है, तो इधर भी टोटल जो कोण होगा वो I one होगा, जिसमें से नीचे वाला कोण आर वन है, तो ऊपर बचा हुआ जो कोण ये वाला है ना, ये होगा I one minus R one. इसी प्रकार से इधर ऊपर का कोण हो जाएगा I two minus R two. तो यहाँ पर अब हम त्रिभुज लेते हैं ओ एस टी। कौन सा त्रिभुज लेंगे? ओ एस टी। त्रिभुज ओ एस टी को यहाँ पर हम रफली बना लेते हैं। तो हम देखते हैं कि जो हमारा त्रिभुज है ना ओ एस टी, तो इस प्रकार से बनाएंगे। यहाँ पर हमारा ओ हो जाएगा, ये एस और इस प्रकार से टी है। यहाँ पर जो बनने वाला कोण है वो कितना है, I one minus R one, I one minus R one. और यहाँ पर इधर जो बनने वाला कोण है वो कितना है, आई टू माइनस का are to है। तो अब यहाँ पर इस त्रिभुज में देखते हैं इस प्रकार से लाइन आगे बढ़ी हुई है और यहाँ पर जो कोण बन रहा है इसको हमने बोला डेल। तो ये हमारा एक त्रिभुज है और त्रिभुज में यहाँ पर त्रिभुज की तीन भुजाएं होती हैं, तो एक भुजा, ये दूसरी भुजा और ये तीसरी भुजा। तो त्रिभुज की जब भुजाएं बनाई जाएं तो उसमें यदि एक त्रिभुज को भुजा को बढ़ा दिया जाए तो वहाँ पर जो बनने वाला कोण होता है उसको बोलते हैं बहिष्कोण। क्या बोलते हैं? बहिष्कोण। तो त्रिभुज में जो बहिष्कोण होता है इसका मान इसके अंदर जो कोण है, अंतः कोण जो है, इनके योग के बराबर होता है। तो इस बहिष्कोण डेल का मान जो है ये बराबर हो जाएगा अंदर वाले कोण का, यानी कि ये कोण एस है और ये कोण क्या है, टी। तो कोण एस प्लस कोण टी के बराबर हो जाएगा। तो वही यहाँ पर अब हम लोग लिखेंगे। तो यहाँ पर हम कौन सा त्रिभुज लेंगे, त्रिभुज लेंगे ओ एस टी में। तो यहाँ पर हम लिखते हैं त्रिभुज ओ एस टी में। ओ एस टी में हमने क्या देखा कि जो डेल है, डेल ये किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा ओ एस टी। ये कोण लेंगे एस, तो जो कोण लेंगे उसे बीच में रखना है।
तो यहाँ पर हम लिखेंगे कोण ओ एस टी और प्लस का हो जाएगा अगला कौन सा कोण अंतःकोण है, तो अगला अंतःकोण ये वाला है टी पर, तो टी को बीच में रखना है, तो हम कहेंगे ओ टी एस, क्या बोलेंगे, ओ टी एस के। तो अब यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देते हैं, तो यहाँ से हमें मिलेगा डेल इक्वल टू हो जाएगा ओ एस टी, यानी कि यहाँ पर मेन कोण एस है तो इसका मान कितना है I one minus R one है, और प्लस लिखेंगे ओ टी एस, तो यहाँ पर टी का मान कितना है आई टू है माइनस का are to है। तो अब I one और आई टू को एक साथ रखेंगे तो यहाँ से हमें मिल जाएगा del equal to I one plus I two एक साथ रखेंगे और माइनस का यहाँ पर है आर वन और माइनस का है are to. अब यहाँ पर करेंगे क्या, इसे हम लिखेंगे del equal to I one plus I two और यहाँ पर इन दोनों में से माइनस कॉमन ले लेंगे तो माइनस बाहर हो जाएगा और ये हो जाएगा प्लस का आर वन और यहाँ से भी माइनस कॉमन हो गया तो ये हो गया प्लस का are to. इसे हम बना देते हैं इक्वेशन फर्स्ट। अब यहाँ पर हम कंडीशन लगाते हैं कि अल्पतम विचलन की स्थिति में यदि जो विचलन है ना ये न्यूनतम हो तो लिखेंगे अल्पतम या इसी को बोलते हैं न्यूनतम, क्या बोलते हैं न्यूनतम। तो न्यूनतम विचलन की स्थिति में क्या होगा, तो न्यूनतम विचलन की स्थिति में, तो न्यूनतम विचलन की स्थिति में क्या हो जाएगा, जो यहाँ पर I one है, जो I one है ये बराबर होगा आई टू के, ये बराबर होगा आई के, यानी जो टोटल यहाँ पर हमारा आपतन कोण है वो हो जाएगा आई। इसी प्रकार से जो अपवर्तन कोण है आर वन इक्वल टू हो जाएगा are two equal to हो जाएगा आर के, ये न्यूनतम विचलन की स्थिति में कंडीशन शर्तें हैं। और जो डेल है ये इक्वल टू हो जाएगा डेल एम के, यहाँ पर एम मिनिमम हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर पुट कर देते हैं। तो यहाँ से इक्वेशन फर्स्ट में रखेंगे डेल इक्वल टू क्या रखेंगे, del M equal to I one की जगह आई रखना है, आई टू की जगह भी हमें आई रखना है, तो हो जाएगा आई प्लस आई और यहाँ पर माइनस लगाएंगे, ब्रैकेट लिखेंगे, आर वन की जगह पर हमें आर रखना है, are to की जगह पे भी हमें आर रखना है, तो मिल जाएगा आर प्लस आर. तो इस प्रकार से मिल जाएगा del M equal to I I मिलके हो जाएगा टू आई माइनस का आर प्लस आर मिलके हो जाएगा टू are. इसे बना देते हैं इक्वेशन सेकेंड। तो इस प्रकार से यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर हम करेंगे क्या, यहाँ पर हम टू are जो आया है इसकी वैल्यू निकालेंगे। तो टू are की वैल्यू निकलेगी कहाँ से, तो वो यहाँ से निकलेगी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अब त्रिभुज लेंगे एस ई टी। कौन सा त्रिभुज लेंगे, एस ई टी। अब की बार हमें ये नीचे वाला त्रिभुज लेना है जो छायांकित किया गया है, तो इस प्रकार से ये वाला त्रिभुज लेना है एस ई टी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे त्रिभुज एस ई टी में कौन सा त्रिभुज है, त्रिभुज एस ई टी में। यहाँ पर अब हम करने क्या वाले हैं, कोण ई निकालने वाले हैं। कोण ई कितना है, कोण एस, तो यहाँ पर हमें एस ई टी के लिए कोण एस पता है आर वन है, और एस ई टी के लिए इस त्रिभुज के लिए यहाँ पर टी जो है वो are to है, हमें ई नहीं पता, तो यहाँ पर हम ई निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, क्योंकि हमें पता है जो त्रिभुज होता है ना, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक होता है। तो यदि ये वाला आर वन है, ये वाला are to है और ये वाला हमें निकालना है ई वाला, तो तीनों का योग 180 होता है, तो 180 को तीनों के बराबर कर देंगे, यानी तीनों कोणों का योग बराबर करेंगे 180 के, तो कोण ही हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे त्रिभुज एस ई टी में, एस ई टी में क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो एस ई टी में यहाँ पर हो जाएगा आर वन यानी कि ये वाला कोण और प्लस का are to ये वाला कोण हो जाएगा और प्लस का कोण हो जाएगा ई। तो ई के लिए हम क्या लिखेंगे, एस ई टी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कोण एस ई टी बराबर इन तीनों कोणों का योग बराबर किसके हो जाएगा, 180 के। तो यहाँ से अब हम मान निकाल लेते हैं कोण एस ई टी का, तो कोण एस ई टी बराबर हो जाएगा 180 और माइनस ये पूरा जो R one plus R two है इक्वल टू के दूसरी साइड ले जाएंगे, तो यहाँ पर ये प्लस का है, इक्वल टू के दूसरे साइड जाएगा तो चिन्ह चेंज हो जाएगा, यहाँ पर माइनस लग जाएगा और ब्रैकेट में रखेंगे R one plus R two. यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यदि आप ब्रैकेट नहीं लगाते हैं तो दोनों उधर माइनस में जाएगा, माइनस कॉमन लेंगे तब ये आपको प्राप्त होगा, वरना आप ब्रैकेट लगा लीजिए और आगे ये पूरा प्लस का है, उधर जाएगा तो ये पूरा माइनस का होगा और अंदर कोई परिवर्तन नहीं आएगा। तो ये हो जाएगा कोण S E T equal to एक सौ अस्सी माइनस ब्रैकेट में कोण आर वन प्लस कोण are to. इसे हम मान लेते हैं इक्वेशन नंबर थर्ड। अब यहाँ पर हमें फिगर में देखना है कोण ई हमें मिल चुका है, यानी एस ई टी जो कोण ई है मिल चुका है, कितना है 180 माइनस ब्रैकेट में R one plus R two, ये कोण ई का मान मिल चुका है। अब हम फिगर में देखेंगे ए एस ई टी, क्या देखेंगे, ए एस ई टी। तो यहाँ पर इस हम समलंब को लेंगे, तो यहाँ पर जो चतुर्भुज हमें दिख रहा है ए एस ई टी, इसको लेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे चतुर्भुज, क्या लिखेंगे, चतुर्भुज यहाँ पर जो बन रहा है ए एस ई टी में, किसमें, ए एस ई टी में। इस चतुर्भुज में हम क्या बताएंगे कि जो चतुर्भुज होता है ना, समलंब चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है, 360 होता है। तो यहाँ पर फिगर में आपको देखना है ए है, उसके बाद ये एस है, उसके बाद ये ई है और उसके बाद यहाँ पर टी है। तो इस प्रकार से ये समलंब चतुर्भुज है ए एस ई टी। तो यहाँ पर इसके चारों कोणों का योग जो होता है वो 360 होता है। कितना होता है, 360। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कोण यहाँ पर हमारा हो जाएगा ए प्लस का कोण हमारा अगला कौन सा हो जाएगा, एस हो जाएगा। तो कौन सा एस यहाँ पर बताना पड़ेगा, तो ए एस ई पूरा पूरा लेंगे, जो कोण होगा उसे बीच में रखेंगे, तो ए एस ई हो जाएगा और प्लस का कोण, अब एस ले चुके हैं, अब हमें ई लेना है तो ई लेंगे, तो इसके बगल का शामिल करेंगे एस ई टी, क्या लिखेंगे, एस ई टी लिखेंगे और प्लस का कोण अगला टी लेना है तो टी के बगल में अपने चतुर्भुज से लिखेंगे ई टी ए, क्या लिखेंगे? ई टी ए। तो ये चारों कोण हमने लिख दिया, बराबर हो जाएगा 360 के। अब यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देते हैं, तो वैल्यू पुट करेंगे कोण ए जो कि हमारा प्रिज्म कोण है जिसे हमने ए माना है, कितना माना है? ए, तो ये हमारा ए ही रहेगा। प्लस का कोण एस यहाँ पर क्या है, तो कोण एस अब आपको ध्यान देना है, कोण एस जो है चतुर्भुज में देखना, समलंब चतुर्भुज में ये 90 डिग्री पूरा बन रहा है, कितना बन रहा है? 90 डिग्री, 90 अंश का, तो ये 90 अंश हो जाएगा। इसी प्रकार से ये पूरा जो बन रहा है ना पूरा, ये हमारा कोण टी, ये भी 90 अंश होगा, तो कोण एस और कोण टी जो हमारा है 90 अंश है। तो यहाँ पर बीच में कोण एस है, ये कोण एस का मान है 90 अंश रखेंगे। प्लस का एस ई टी हमने निकाल रखा है, कितना आया है? 180 माइनस का ब्रैकेट में R one plus R two आया है और ये प्लस लगाएंगे, कोण ई टी ए, टी का मान यहाँ पर 90 डिग्री है, इक्वल टू हो जाएगा 360। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, संख्याओं को संख्या में जोड़ लेंगे, तो ये कोण ए हो जाएगा और प्लस का 90 यहाँ पर है, 180 यहाँ पर है और 90 यहाँ पर है, तो 90 में 90 जोड़ेंगे 180 और 180 में ये वाला 180 जोड़ देंगे तो टोटल 360 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 360। अब यहाँ पर कितना बचा है, माइनस का ब्रैकेट में बचा है R one plus R two और इक्वल टू है 360। तो अब हम करेंगे क्या, यहाँ पर ए इक्वल टू करेंगे तो ए इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पर 360, उधर पहले से है, ये 360 प्लस का है, इधर जाएगा तो माइनस का 360 हो जाएगा और ये माइनस का R one plus R two है, इक्वल टू के दूसरे साइड जाएगा तो प्लस का हो जाएगा और ब्रैकेट में R one plus R two हो जाएगा। अब 360 से 360 कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ से हमें मिलेगा ए इक्वल टू आ गया है R one plus R two, क्या आ गया है? R one plus R two आ गया है। अब यहाँ पर हम कंडीशन लगाएंगे न्यूनतम विचलन वाली, कौन सी लगाएंगे? न्यूनतम विचलन की स्थिति में। न्यूनतम विचलन की स्थिति में क्या होता है, न्यूनतम विचलन की स्थिति में आर वन बराबर are to बराबर होगा आर के। तो इस प्रकार से यहाँ पर ए इक्वल टू हो जाएगा, आर वन की जगह आर रखेंगे प्लस are to की जगह भी आर रखेंगे, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा A equal to R plus R मिलके हो जाएगा टू are. कितना हो गया? टू are. तो टू are की वैल्यू हमें मिल गई है यहाँ पर ए, कितनी मिल गई है? ए मिल गई है। यहाँ से आर की वैल्यू निकाल लेंगे तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा? ए, और यहाँ पर दो गुणा में है, इक्वल टू के दूसरी साइड भाग में जाएगा, तो इस प्रकार से यहाँ पर हमें मिल जाएगा आर इक्वल टू आ गया है ए बाई टू। कितना आ गया है? आर इक्वल टू आ गया है ए बाई टू। अब यहाँ पर जो A equal to two R आया इसे यूज करेंगे। ध्यान दीजिए जो हमने यहाँ पर इक्वेशन बनाया था सेकेंड, कौन सा इक्वेशन? सेकेंड। हमने कहा था ना टू are की वैल्यू रखेंगे, तो टू are की वैल्यू कितनी आ गई है यहाँ से, टू are की जगह पर ए पुट कर देंगे, तो यहाँ लिखेंगे समीकरण दो में, किसमें? समीकरण दो में टू are की जगह पर ए रखने पर, तो ये हम पुट कर देते हैं इसमें।
तो ये था हमारा equation second, del M equal to two I minus का टू are. यहाँ पर हम टू are की जगह पे ए रखेंगे और ए रखने के बाद यहाँ पर हम वैल्यू निकाल लेंगे आई का, यानी कि आपतन कोण आई निकालेंगे। अपवर्तन कोण आर तो निकाल चुके हैं हम, यहाँ से R equal to A by two आ चुका है। अब यहाँ पर इसकी वैल्यू पुट करके हम आई निकालेंगे। आई निकालने के बाद स्नेल का नियम लगा देंगे तो आसानी से हमारा प्रूफ हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा डेल एम इक्वल टू हो जाएगा टू आई और माइनस का टू are की जगह पर ए पुट कर देंगे। अब यहाँ पर हमें आई निकालना है तो डेल एम और यहाँ पर ये ए माइनस का है इक्वल टू के इधर साइड में लाएंगे तो प्लस का ए हो जाएगा इक्वल टू हो जाएगा टू आई के, यानी यहाँ से हमें मिला two I equal to del M और प्लस का ए हो गया है। अब यहाँ पर हम आई निकाल लेंगे तो I equal to हो जाएगा ये ए प्लस डेल एम, इसे आगे पीछे रख सकते हैं तो ए प्लस डेल एम और यहाँ पर टू गुणा में था दूसरी साइड जाएगा तो भाग में जाएगा, तो ये आई की वैल्यू मिल गई। हमने आर निकाल लिया है और आई भी निकाल लिया है, तो आई इस प्रकार से हमें प्राप्त हो जाएगा A plus del M by two. तो यहाँ पर हमने आर निकाल लिया, आर इक्वल टू आया है ए बाई टू और यहाँ पर हमने आई निकाल लिया है, I equal to आ गया है A plus del M by two. अब यहाँ पर लगाएंगे स्नेल का नियम। स्नेल का नियम क्या कहता है? स्नेल का नियम कहता है कि जो अपवर्तनांक एन होता है ये बराबर होता है sine I upon sine R के। किसके बराबर होता है? Sine I upon sine R के। तो यहाँ से हमें मिलेगा एन इक्वल टू साइन यहाँ पर हो जाएगा, आई की जगह वैल्यू पुट करेंगे, आई की जगह क्या आया है? आई की जगह आया है A plus del M upon two. क्या आया है? A plus del M upon two आया है और अपॉन यहाँ पर लगा देंगे, नीचे यहाँ पर है साइन are, तो साइन are, are की वैल्यू कितनी आई है? तो आर की वैल्यू हमारी आई है ए अपॉन टू। क्या आया है? ए अपॉन टू। तो ये यहाँ पर पुट कर देंगे तो यहाँ हमें मिल जाएगा साइन और यहाँ पर आर की जगह ए अपॉन टू रख देंगे। तो इस प्रकार से ये अपवर्तन का सूत्र यहाँ पर हमें प्राप्त हो जाता है प्रिज्म के लिए कि एन बराबर होता है sine A plus del M by two upon sine A by two. तो आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो सबसे पहले हम लोग करते क्या है, सबसे पहले हम लोग फिगर बना लेते हैं। फिगर में देखते हैं O S T, O S T को लेकर हम लोग डेल निकाल लेते हैं बहिष्कोण। जब हमें बहिष्कोण मिल जाता है तो इसे हम इक्वेशन फर्स्ट बोल देते हैं और इसमें न्यूनतम विचलन की स्थिति लगाते हैं, जहाँ पर I one equal to I two equal to I रखते हैं और R one equal to R two equal to R रख देते हैं और डेल की जगह पर डेल एम रखते हैं। तो यहाँ पर रखने से हमें इक्वेशन सेकंड प्राप्त होता है del M equal to two I minus का टू are. अब टू are की वैल्यू निकालने के लिए फिगर में हम लोग पहले ई निकालते हैं। तो ई निकालने के लिए नीचे वाला त्रिभुज लेते हैं S E T. S E T में त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 करते हैं, जहाँ से हमें एस ई टी मिल जाता है। एस ई टी निकालने के बाद इसे इक्वेशन थर्ड बोल देते हैं और इक्वेशन थर्ड बन जाने के बाद हम लोग समलंब जो हमारा ए एस ई डी है चतुर्भुज यहाँ लगाते हैं।
और इसके चारों कोणों का योग 360 के बराबर करते हैं और यहाँ से हमें क्या प्राप्त हो जाता है, यहाँ से हमें a equal to two R प्राप्त होता है। तो टू आर की जगह पर हम लोग ए प्राप्त कर लेते हैं, यहाँ से आर निकाल लेते हैं, आर की वैल्यू आ जाती है ए बाई टू। जैसे ही हमें आर की वैल्यू ए बाई टू प्राप्त हो जाती है तो यहाँ पर जो two R equal to A आया है ना, इसे अपने इक्वेशन सेकंड में रख देते हैं। इक्वेशन सेकंड जो कि हमारा है del M equal to two I minus का टू आर, तो इस टू आर की जगह पे ए रखेंगे और ए की वैल्यू पुट करके यहाँ से आपतन कोण आई निकालते हैं। तो इस प्रकार से आपतन कोण आई हमें प्राप्त हो जाता है। आई प्राप्त हो गया, आर प्राप्त हो गया। अब स्नेल का नियम लगाते हैं, N equal to sine I upon sine R. I की वैल्यू पुट कर देते हैं A plus del M by two और अपान नीचे आर की जगह पर वैल्यू पुट करते हैं ए बाई टू। तो इस प्रकार से अपवर्तनांक हमें प्राप्त हो जाता है एन इक्वल टू यहाँ पर हमें प्राप्त हो जाता है कि sine A plus del M by two upon sine A by two. तो इस प्रकार से ये प्रूफ आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नीचे कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा फिजिक्स तथा अन्य जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं टॉपिक के, वो आपको नीचे कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जहां पर जाकर के आप उसे कवर कर सकते हैं। Thank you.